Hello students, so welcome to the Abhimanyu IAS. So Target IAS 2021 में आप सभी का स्वागत है स्टूडेंट्स। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हम लोग Target IAS 2021 में Current affairs को कवर अप कर रहे हैं और वो Current affairs रहेंगे आपके March 2020 से लेकर अप्रैल 2021 के Current affairs, जो आपके prelims plus mains examination point of view से सबसे ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे। क्लियर है? और अगर बात की जाए Current affairs की, तो स्टूडेंट्स अभी तक का हमने March को, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर को कवर अप कर लिया है। क्लियर है? जो भी नया लर्नर आज पहली बार मेरा सेशन देख रहा है तो मैं उससे रिक्वेस्ट करूंगा ये सेशन देखने के बाद वो March से लेकर अक्टूबर तक के सारे सेशंस को कॉन्टिन्यूटी में देख ले, क्योंकि वो उसके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाले हैं। क्लियर है ना? क्योंकि हम लोगों ने इन सेशंस के अंदर हर एक न्यूज़ को वेल डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ कवर अप किया है। इवन कुछ ऐसी न्यूज़ भी रहती हैं जिसके अंदर हम लोग डेली बेसिस पे कुछ डाटा ऐड ऑन भी करते रहते हैं। क्लियर है? तो वो आपके लिए Mains पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे स्टूडेंट्स। ओके, तो अगर एक और मैं बात करूं तो हर एक सेशन की जो PDF रहती है ना, वो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, वो आप लोग वहाँ पर जाकर लिंक पे जाकर प्रेजेंट PDF डाउनलोड कर पाएंगे। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है? और अगर मैं बात करूं आज के लेक्चर की, तो आज का लेक्चर फोर्टी थर्ड लेक्चर रहेगा आपका नवंबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही। अभी तक का स्टूडेंट्स हम लोगों ने दो लेक्चर्स लगाए हैं नवंबर 2020 के Current affairs पे, तो आज भी हमारा नवंबर 2020 के Current affairs के बेसिस पे ही रहने वाला है। तो सेशन शुरू करने से पहले अगर मैं अपने बारे में इंट्रोडक्शन दूं तो students, myself Kanam Agarwal, I am the current affair mentor in the Abhimanyu IAS. तो लीजिए हम लोग आज अपना सेशन शुरू करते हैं। आज की हमारी सबसे पहली न्यूज़ रहेगी enhanced version of the Pinaka MK1 missile. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है फॉर द जीएस पेपर 3 के लिए, जनरल स्टडीज पेपर 3 के लिए काफ़ी ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले की जाती है। अब देखिए क्या लिखा गया कि एक enhanced version of the Pinaka, काफ़ी ज़्यादा एक, एक तो वर्जन होता है, एक होता है एनहांस्ड, उससे मतलब मॉडिफाई किया गया है किसका, पिनाका MK1 मिसाइल का, was successfully flight tested from the integrated test range in the Chandipur of the coast of Odisha. याद रखिएगा क्योंकि ये चीज़ें आपके लिए ना प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगी। कहाँ पे टेस्ट रेंज किया गया? चांदीपुर में, जो ओडिशा के ऑफ कोस्ट में आपको प्रेजेंट है। क्लियर है?
अगर इसी न्यूज़ की एक बैकग्राउंड की बात की जाए, इसकी हिस्ट्री की बात की जाए पिनाका एम के वन मिसाइल की, तो क्या लिखा कि the enhanced version of the Pinaka M K one system है जो was taken up to achieve the longer range performance. एक तो ये लंबी दूरी के लिए परफॉर्मेंस बहुत, परफॉर्मेंस बहुत बेटर देती है। अगर हम लोग इसका कंपैरिजन करते हैं टू द अर्लियर डिजाइन, मैंने अभी आपसे डिस्कस किया है कि एक इसका एक एनहांस्ड वर्जन लेकर यानी कि इसको मॉडिफाई किया गया है। अगर इसका प्रीवियस वर्जन देखा जाए और प्रेजेंट वर्जन देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा हमने इसमें मॉडिफिकेशंस किए हैं और मॉडिफिकेशंस के रूप में हमने क्या रिजल्ट देखा इसका कि लॉन्ग रेंज परफॉर्मेंस इसकी बहुत ज़्यादा बेटर हो चुकी है as compare to the previous one with the lesser length. Clear है स्टूडेंट्स? अब अगर बात की जाए इसके डेवलपमेंट के लिए तो देखिए ध्यान से, इसका जो डिज़ाइन है, design and development has been carried out by the Poona based DRDO. तो पूना बेस्ड डीआरडीओ ऑफिस के द्वारा, लेबोरेटरी के द्वारा इसका डिज़ाइन, इसका डेवलपमेंट किया गया। That is a defence research and development organisation. Clear है ना? तो वहाँ की इसकी लेबोरेटरी रहती है, तो वहाँ पे इसका डेवलपमेंट किया गया। ओके, अब देखते हैं क्या है वहाँ पे, क्या बोला गया कि armaments research and development establishment and high energy material research laboratory. तो याद रखें, प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा कि जो इसका पिनाका एम के वन मिसाइल है, जो एनहांस्ड वर्जन आया, उसका डिज़ाइन और डेवलपमेंट किसने किया। आप देख लीजिए यहाँ पे, नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि यही चीज़ें यूपीएससी पूछेगा। Design and development by the Poona based, याद रखिए students, Poona based DRDO defence research and development organisation laboratories, और उसके बाद armament research and development establishments ARDE and high energy material research laboratory के द्वारा इसका डिजाइन एंड डेवलपमेंट किया गया है। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? याद रखें, अगर कोई भी डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइएगा। क्लियर है ना? सो इससे क्या रहता है, मैं डेली बेसिस पे आपके current affairs को नोट चेक करता रहता हूं। अगर कोई भी प्रॉब्लम रहती है तो मैं अगले सेशन में आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व आउट करने की पूरी कोशिश करूंगा। क्लियर है? आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। अभी इसी न्यूज के अंतर्गत क्या चीज हो रही है, आप देखें ध्यान से क्या लिखा कि जो एक एनहांस्ड पिनाका एम के वन मिसाइल है, जो लॉन्ग रेंज मिसाइल है और काफी शॉर्ट लेंथ वाली, was eventually replace the Pinaka M K one missile. तो इसने किसको रिप्लेस कर दिया? पिनाका एम के वन मिसाइल को। और अब प्रेजेंटली हम लोग इसको क्या बोलते हैं? एनहांस्ड पिनाका एम के वन। ये नोट डाउन कीजिए आप लोग, यहाँ पे मैं हाईलाइटर यूज कर लेता हूं आप लोगों के लिए कि अब बोला गया एनहांस्ड पिनाका एम के वन मिसाइल और रिप्लेस किया गया, replace the Pinaka M K one missile. Correct है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है?
ओके, अब आगे चलते हैं। यहाँ पे क्या लिखा गया, which are currently use by the, अब इसको करंटली कौन यूज कर रहा है? Currently use by the regiments of the Indian army. Indian army use कर रही है। और कहाँ पे डिप्लॉयमेंट कर दिया है स्टूडेंट्स ये मिसाइल का? हमने इंडियन फ्रंटियर्स पर इसका डिप्लॉयमेंट कर दिया है along with the China and the Pakistan. Again important रहेगा ये चीज़ें ना, हमें इसका एक बैकग्राउंड और हिस्ट्री बता रही हैं कि एट प्रेजेंट और हमने पिछले टाइम से कहाँ पे यूज़ करते आ रहे हैं इसको। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं तो क्या लिखा गया, अभी जो लेटेस्ट टेस्ट किया गया एनहांस पिनाका एम के वन मिसाइल का, वो एक कॉन्टिन्यूशन है, मतलब लगातार continuity of a number of missile trials conduct किया गया डीआरडीओ की तरफ से in the last two months. Clear, कोई डाउट तो नहीं है? अब आगे देखिए क्या लिखा कि जो इसका टेस्ट है comes month after the ministry of defence. ये कब टेस्ट किया गया? एक महीने के बाद जब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने अनाउंस कर दिया that its acquisition wing signed contract with the three Indian private companies. अरे खुद देख लीजिए यहाँ पे। अब मैं आपको एक न्यूज़ फिर से रिकॉल करवाना चाहूँगा। क्या लिखा गया स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। क्या लिखा कि विंग ने साइन किया एक कॉन्ट्रैक्ट, किसके साथ? भारतीय तीन प्राइवेट कंपनीज के साथ। याद रखें, अरे भारत की तीन प्राइवेट कंपनीज यानी कि आत्मनिर्भर भारत मिशन। तो आत्मनिर्भर भारत मिशन के अंतर्गत अब हम लोग मैक्सिमम डिफेंस सेक्टर के लिए एक्सपोर्ट पे डिपेंडेंट नहीं रहेंगे, अब हम लोग इंडिया के अंदर ही मैन्युफैक्चर करेंगे। क्लियर है ना? मैक्सिमम से मैक्सिमम। क्लियर है? कोई डाउट तो नहीं है। अभी for the six, for the supply of the six regiments of the Pinaka rocket system to be deployed along the border with the Pakistan and the China. तो ये अनाउंसमेंट किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा। ओके, आगे बढ़िए। आगे क्या लिखा गया स्टूडेंट्स, यहाँ पे देखिए कि जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस है हैड सेड that, तो उन्होंने क्या बोला कि जो इंडक्शन है would be completed by the 2024, यानी कि जो इंडक्शन प्रोसेस है वो कंप्लीट कर लिया जाएगा बाय द 2024। और दीज सिक्स पिनाका रेजिमेंट्स, मतलब छह पिनाका रेजिमेंट्स जिसके अंदर कितने कंप्राइजेस होंगे, यानी कि कितनी मिसाइल्स रहेंगी, 114 launchers with the automated gun aiming and the positioning systems और 45 command post and the 330 vehicles include रहेंगे। ये हम लोग कंप्लीट कर लेंगे by the help of the three Indian private companies by 2024, ऐसा दावा किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा। क्लियर है?
कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स, ये इंपॉर्टेंट रहती हैं चीज़ें और याद रखें इसको कहाँ पे डिप्लॉय किया गया है, प्रेजेंटली चाइना और पाकिस्तान में, और जो आएगा एडवांस वर्जन वो भी चाइना और पाकिस्तान के फ्रंटियर्स बॉर्डर्स पे ही डिप्लॉयमेंट किया जाएगा इसका। क्लियर है? आगे बढ़े। देन आफ्टर अब देखें पिनाका मिसाइल के लिए ही देख लेते हैं यहाँ पे, तो क्या लिखा गया, जो इसका डेवलपमेंट, अब डेवलपमेंट के लिए पढ़ते हैं कि जो development of the Pinaka multi barrel rocket system है, याद रखिएगा जो Pinaka multi barrel rocket system है वो स्टार्ट किया गया by the DRDO in the late 1980s। Most important point, क्योंकि ये यहाँ पे उसका बैकग्राउंड दिखा रहे हैं और उसका डेवलपमेंट दिखा रहे हैं कि डीआरडीओ ने इसका जो रॉकेट सिस्टम है वो कब शुरू कर दिया था, 1980s के अंदर, ठीक है ना। और एज एन ऑल्टरनेटिव, अब ये किसका ऑल्टरनेटिव है, यानी कि इसको किसने, सॉरी, यानी कि ये पिनाका मिसाइल ने किसको रिप्लेस किया, लिखा है ना कि एज एन ऑल्टरनेटिव, अरे alternative to the multi barrel rocket launcher system of the Russian missile, ठीक है ना, sorry Russian make called Grad, यानी कि जो रशिया की तरफ से बना हुआ ग्रैड था उसको रिप्लेस किया, which are still used by the some regiments, और स्टिल आज भी Russia based multi barrel rocket launcher को आज भी इंडिया, सॉरी इंडियन आर्मी की कुछ रेजिमेंट्स यूज करती है, that is called the Grad, G R A D. Clear है? ये हमारे लिए ना Mains पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती हैं। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। लिखा गया कि अब इसका जो सक्सेसफुल टेस्ट है कि after the successful test of the Pinaka mark one, याद रखें Pinaka mark one missile in the late 1990s के अंदर it was the first used successful in the battlefield during the 1999 Kargil war. तो यानी कि सबसे पहले इसका सक्सेसफुल बैटलफील्ड यूज किया गया था कारगिल की लड़ाई के दौरान 1999 में। क्लियर है ना? और इसको बनाया कब गया था, 1980s के अंदर बाय द डीआरडीओ। और क्या लिखा गया कि subsequently multiple regiments of the system came up over the 2000s। Clear? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स? मैं फिर से आपसे एक अनाउंसमेंट करना चाहूँगा, याद रखिएगा अगर कोई भी स्टूडेंट को Current affairs के रिलेटिव में कोई भी डाउट रहता है ना, कोई न्यूज़ के कोई प्रॉपरली क्लेरिफाई नहीं हो पाया, तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। इससे क्या रहता है, मैं डेली बेसिस पे जो आपके कमेंट्स को पढ़ रहा हूँ ना, वो नेक्स्ट सेशन में मैं आपके डाउट्स को क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगा। बस आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे सॉरी जो मंडे टू थर्सडे हम लोग कर रहे हैं ना current affairs को, उस तरीके से आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने दी जाएगी current affairs के रिगार्डिंग। क्लियर है ना? और हमारे पास अभी कुछ और टाइम थोड़ा सा मिल चुका है फॉर द प्रिपरेशंस, एज कि जो हमारा सिविल सर्विसेज का प्रीलिम एग्जामिनेशन है वो थोड़ा सा पोस्टपोन हो गया due to the pandemic. Clear है ना? तो बस आप लोग कॉन्टिन्यूटी में रहें और current affairs में कोई भी प्रॉब्लम यहाँ से आप लोग नहीं ले पाएंगे। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। तो फीचर्स क्या हैं इसी मिसाइल के, तो देखें कि जो पिनाका है आ मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर यानी कि एम बी आर एल सिस्टम है, वो नाम रखा गया name after the Shiva's bow, can fire a salvo of the 12 rockets over a period of the 44 seconds. आप खुद देख लीजिए कि शिवा's बोस के नाम पे ही पिनाका मिसाइल का नाम रखा गया है। क्लियर है? और क्या लिखा गया कि one battery of the Pinaka system consist of the 6 launch vehicles. अब देखिए एक बैटरी पिनाका का 6 लॉन्च व्हीकल्स को कंसिस्ट करता है और accompanied by the loader system, radar and the link. याद रखें हमने यहाँ पे यूज किया ना सिस्टम, तो सिस्टम क्या डिफाइन करता है अपने आप में पूरा कंप्लीट सेट। तभी तो हमने लिखा कि लोडर सेट भी आ गया, रडार भी आ गया, links with the network based system भी इंक्लूड कर लिया गया है एंड अ कमांड पोस्ट भी इसी के अंदर इंक्लूड किया गया। अरे सिस्टम का मतलब ये पूरा सेटअप होता है। क्लियर है ना? और क्या लिखा कि one battery can neutralize an area of 1 kilometer by the 1 kilometer. Clear है? तो ये इसके फीचर्स बताए गए हैं about the Pinaka MK1 enhanced version वाला। ओके, आगे देखिए, आगे यहाँ पे क्या लिखा कि जो मल्टीपल वेरिएशंस हैं, वेरिएंट्स हैं, यानी कि DRDO has also developed and successfully tested the MK1 and guided variants of the Pinaka, which has a range of around 60 kilometers, while the guided Pinaka system has a range of 75 kilometers. ठीक है, यानी कि क्या रखा गया, जो पिनाका का रेंज है ओवरऑल 60 किलोमीटर्स है और जो गाइडेड पिनाका का है उसका 75 किलोमीटर्स रहता है। एंड हैज इंटीग्रेटेड नेविगेशंस, यानी कि नेविगेशंस है उसको भी बढ़ाया गया है, control and the guidance system to improve the end accuracy and enhance the range. Clear है? तो ये आपके फीचर्स रहेंगे अबाउट द MK1 missile जो डेवलप किया गया डीआरडीओ की तरफ से इन द 1980s के अंदर। 1990 में इसका फर्स्ट सक्सेसफुल टेस्ट लॉन्च किया गया। 1999 ड्यूरिंग द कारगिल वॉर में हम लोगों ने सबसे पहली बार इसको बैटलफील्ड के अंदर सक्सेसफुली यूज भी किया है इसको। क्लियर है? अब हम लोगों ने इसका एक एनहांस्ड वर्जन यानी कि एनहांस्ड पिनाका MK1 को लेकर आए हैं by the DRDO and the other private companies of India. Clear है ना?
तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज़ रहती है टेली लॉ। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा students for the GS paper 2 के लिए। Clear? So shall we start now? अब देखें ध्यान से क्या है टेली लॉ, क्या चीज़ है। अब सुनिएगा क्या लिखा कि tele law touched a new milestone, और उन्होंने एक नया माइलस्टोन टच किया कब? थर्टीएथ ऑफ अक्टूबर 2020 को, by providing legal advisors to the 4 million beneficiaries through the common service centers. Most important, इनकी टेली लॉ ने एक फिर से माइलस्टोन अचीव कर लिया। क्यों? अरे उन्होंने एक लीगल एडवाइस दिया 4 मिलियन बेनिफिशियरीज को, किसके थ्रू? यहाँ पे लिखा through the common service centres. Important रहेगा हमारे लिए। क्लियर है? अब चलते हैं आगे। यहाँ पे क्या लिखा कि कॉमन सर्विस सेंटर्स क्या चीज़ हैं, वो एक ऐसा प्रोग्राम है, एक ऐसा इनिशिएटिव है जो ministry of electronics and information technology के द्वारा गठित किया गया। <clears throat> ठीक है ना, इन्हीं के द्वारा शुरू किया गया, ministry of electronics and information technology. ठीक है, that serve as the access point for the delivery of the various electronic services to the villages in India, correct, and thereby contributing to a digitally and the financially inclusive society. Most important, <clears throat> यहाँ पे लिखा गया है इसके फीचर्स के बारे में कि thereby contributing to a digitally and financially inclusive societies. Clear है स्टूडेंट्स यहाँ तक? ये चीज़ें ना Mains पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती है। जो ये लाइंस लिखी हुई है ना आप लोगों के लिए, तो यही चीज़ें इंपॉर्टेंट है। हम लोग इसी लाइंस को यूज कर सकते हैं वहां पे Mains में। ठीक, अगर बढ़े तो टेली लॉ क्या है? Tele law was launched by the ministry of law and the justice, correct. जो टेली लॉ है इसको लॉन्च किया गया ministry of law and justice के द्वारा। अरे इन कोलैबोरेशन, यानी कोलैबोरेशन के बीच में, in collaboration with the ministry of electronics and the information technology. बिल्कुल सही है, क्योंकि हमने अभी देखा है जो टेली लॉ है वो सर्विसेज हमने प्रोवाइड करी through the common service centre. अरे कॉमन सर्विस सेंटर को एक, एक इनिशिएटिव था किसका? माइटे का, that is a ministry of electronics and information technology. अब वो टेली लॉ को जो यूज किया जा रहा है कॉमन सर्विस सेंटर्स के द्वारा, ये एक कोलैबोरेशन है between the ministry of law and justice and ministry of electronics and the information technology. जब लॉन्च किया गया 2017 में to address the cases at the pre litigation stages, यानी कि अभी लिटिगेशन स्टार्ट ही किए गए हैं कोर्ट्स के अंदर, तो उसी टाइम पे प्री मतलब इनिशियल स्टेजेस पे जो केसेस को हमने एडवाइस करना है वो चीज़ माइलस्टोन अचीव कर लिया गया बाय that law. Okay, अब क्या है, connect lawyers to the litigants क्या है, एक ये सर्विस है that uses video conferencing facilities and the telephone services to connect lawyers to the litigants who need legal advices. Correct है। अब क्या लिखा गया कि ये सर्विस एम करती है, this service aim to reach out to the needy, specially the marginalised and the disadvantaged. Correct है, कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे? चलें आगे। तो क्या है, कॉमन सर्विस सेंटर्स के अंतर्गत ही देखें आप लोग यहाँ पे क्या लिखा कि जो कॉमन सर्विस सेंटर्स हैं अंडर दिस प्रोग्राम, यानी कि अब इस प्रोग्राम के तहत क्या चीज हो रही है, देखिए आप लोग कि under this programme smart technology of the video conferencing, telephones, instant calling facilities available at the vast network of the common service centers. Correct है, कहाँ पे? At the panchayat level are used to connect the indigent, downtrodden, vulnerable, unreached groups and the communities with the panel lawyers for seeking timely and the valuable legal advices. Important है जी, ये चीजें इंपॉर्टेंट है, ये इसके फीचर्स दिखाए गए हैं कॉमन सर्विस सेंटर्स के प्लस टेलीलॉ के। क्लियर? अब इसके बेनिफिट्स क्या मिलेंगे? अगर बात की जाए टेलीलॉ की, तो tele law service enable anyone to seek legal advice. अब कोई भी इंडियन सिटीजन लीगल एडवाइस चाहता है, कोई भी, तो उसके लिए सर्विस अवेलेबल है without wasting precious time and the money. Correct है। और क्या लिखा गया, जो ये सर्विस है is free for those who are eligible for the free legal aid. अब ये उन लोगों के लिए फ्री है जो लोग फ्री लीगल एड के अंडर आते हैं, एलिजिबल होते हैं। और ये किसने लिख दिया कि फ्री लीगल एड के लिए पर्टिकुलर एक सेक्शन है, वो है under the section 12 of the legal service authority act 1987। Clear है? ये चीज फिर से आपके लिए प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहने वाली है। Clear students? Section 12 of the Legal Service Authority Act 1987 for all other all others a nominal fee is charged. बाकियों के लिए एक नॉमिनल फी चार्ज की जाती है फॉर द लीगल सर्विसेज, ठीक है ना। अब क्या है, क्या लिखा कि according to a recent report, अब रिसेंट रिपोर्ट के आधार पे एक टाइटल था, अरे ये टाइटल इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए, that is the quality of the legal representations and empirical analysis of the free legal aid services in India. मैं फिर से रिपीट कर देता हूं, that is the quality of the legal representations and empirical, अरे sorry, An empirical analysis of the free legal aid services in India. तो ये है एक इसका रिपोर्ट का टाइटल जो रिसेंट रिपोर्ट आई है हमारे पास कि the majority of the people, ज़्यादातर लोग who are entitled to the free legal aid system see the service as an option only। यानी कि अब ये रिपोर्ट में दावा किया गया जो लोग फ्री लीगल एड सर्विस के अंतर्गत आ रहे हैं उनके पास इकलौता यही ऑप्शन रह चुका है when they can not afford a private lawyer. Correct है। Again prelim point of view से इंपॉर्टेंट रहेंगी हमारे पास ये कुछ ऐसी चीजें। क्लियर है स्टूडेंट्स? देन आफ्टर बढ़ते हैं, क्या लिखा गया, सपोर्ट एसडीजीज। अब क्या चीज है, अब देखिए कहते it can it can be noted that this initiative is in line with the sustainable development goal. अब ये sustainable development goal को भी अचीव करवा रहा है, सिक्सटीन्थ नंबर को। क्लियर है? क्या लिखा, which seeks to promote peaceful and the inclusive societies for the sustainable development, यानी कि जो एक सोसाइटी के अंदर शांति बनी रहे और इन और क्या लिखा गया, हमें प्रमोट भी करना है इसी चीज़ को ताकि हम लोग जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है उसको अचीव कर पाएं by providing access to the justice for all and build effective, accountable, inclusive institutions at all the levels. Again, most important point for our exam, uh, examinations. Clear है स्टूडेंट्स, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है? आगे बढ़ें। ओके, हम लोग अब आगे देखते हैं। अब आगे क्या लिखा गया, लीगल सर्विस अथॉरिटी के अंतर्गत ये जो कानून है, एक्ट है, वो क्या चीज यहाँ पे शो करते हैं, तो देखिए आप लोग क्या लिखा, 1987 में द लीगल सर्विस अथॉरिटी, जिसको बोला गया एलएसए, ये कानून है, was enacted to give free and competent legal services to the poor, paved the way for the constitution of the National Legal Service Authority, that is the NALSA. Clear है? That is your NALSA and the other legal service institution at the state, district and the taluka level. Okay? अब स्टूडेंट्स यहाँ पे हम लोग कुछ डाटा ऐड ऑन करेंगे about the National Legal Service Authority. Clear है? तो आप लोग यहाँ पे बस बने रहें हमारे साथ, तो नोट डाउन कीजिएगा National Legal Service Authority number one. तो क्या चीज है, कहते कि it was constituted under the यानी कि इसको गठित किया गया under the Legal Services Authority Act 1987, which came into force on 9th of November 1995 to establish a nationwide uniform network की बात की गई है स्टूडेंट्स यहाँ पे कि पूरे विश्व स्तर पर एक क्या करना है, एस्टैब्लिश करना है a nation wide uniform network. क्यों? For providing free and competent legal services to the weaker section of the society. तो याद रखें student, this is the basic definition या फिर एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया गया for the National Legal Service Authority के लिए। करेक्ट है? चलें आगे। अब इसी के लिए, इसी के अंतर्गत एक और चीज है कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत के चीफ जस्टिस क्या है, is the patron in chief किसके? नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी के। जी बिल्कुल। And second senior most जज of Supreme Court of India is, वो कौन होंगे? Is the executive chairman. तो यहां पे ना जो चीज हमने डिफाइन की है ये प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेगा कि चीफ कौन है, वो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, और एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन है, सेकंड सीनियर मोस्ट जज of the Supreme Court of India. Correct है स्टूडेंट्स यहां तक? चलें अब क्या लिखा, अब लिखा कि जो फ्री लीगल सर्विस है under the LSA Act are available to a persons belonging to the scheduled tribes, scheduled caste, women, child victim of the human trafficking, differently able, sorry, differentially abled persons, industrial workmen and the person in the custody in a protection home and the poor के लिए। क्लियर है? आगे बढ़े।
तो इसके बाद हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है CCI to probe the Google. ये आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी students for the GS paper 2 के लिए। क्लियर है? शुरू करते हैं हम लोग आज इसको। तो क्या चीज है इस न्यूज के अंतर्गत कि the competition commission of India, ध्यान से सुनिएगा, सीसीआई क्या है, the competition commission of India has initiated, इन्होंने एक इनिशिएट किया a probe into the alleged abuse of the dominant position by the company to promote its payment app Google Pay. Clear है? क्या लिखा गया कि जो the Competition Commission of India के अंतर्गत highlighted the two main anti market practices by the Google. वो कौन से एंटी मार्केट प्रैक्टिसेस है जो गूगल ने किए हैं to unfairly push Google Pay its payment app. जो गूगल पे को लेकर गूगल ने कुछ ऐसे एंटी मार्केट प्रैक्टिसेस को किया, वो कौन से हैं? एक तो लिखा गया यहाँ पे मैंडेटरी यूज, नंबर 1 आ गया आपका। मैंडेटरी यूज के अंतर्गत क्या आया कि Google's policy of the mandatory use of Google Play's payment system for purchasing the app and the IAPs, यानी कि in app purchases in the Play Store. ठीक है। सेकंड क्या आ गया यहाँ पे कि एक्सक्लूजनरी प्रैक्टिसेस के अंतर्गत क्या है कि it excluded other mobile wallets, ये अदर मोबाइल वॉलेट्स को एक्सक्लूड कर चुका, जैसा कि यूपीआई के अंतर्गत था जो unified payment interface apps, one of the effective payment option in the Google Play's payment services. Clear है? अब यहाँ पे आपको कंसेप्ट आई थिंक क्लियर हो गया होगा। चलते हैं आगे। तो और क्या लिखा स्टूडेंट्स यहाँ पे देखिए ध्यान से, क्या लिखा कि जो आपका competition commission of India CCI है ऑल्सो क्रिटिसाइज गूगल्स पॉलिसी। इन्होंने गूगल की कई पॉलिसीज को क्रिटिसाइज भी किया। क्यों? क्योंकि 30% कमीशन को चार्ज किया गया for all the apps and in app purchases के लिए। Since Google Play Stores concerned about 90% of all downloads, a significant volume of paying, sorry, payment beings proceeded, sorry, processed in the market would thus be controlled by it. Okay, तो यहाँ पे किस चीज को भी और क्रिटिसाइज किया गया जो गूगल का प्ले स्टोर है। क्लियर? चलिए आगे। यहाँ पे और क्या लिखा गया देखिए ध्यान से कि जो सीसीआई है ऑल्सो हाईलाइट, इन्होंने एक और चीज को भी हाईलाइट किया, वो रिपोर्ट किया गूगल को abusing its dominant position in the Android television market by the creating barriers for the company। यानी कि क्रिटिसाइज और भी किसके आधार पर कर दिया गया, Android television markets by creating barriers, उनके लिए बैरियर बना दी गई उस कंपनीज के लिए which wanted to use and modify its Android operating system for their the smart televisions. ये टेक्नोलॉजी को लेकर यहाँ पे काफी ज्यादा क्रिटिसाइज किया जा रहा है। क्लियर?
आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा कि जो प्रॉब है against Google Pay come days after. अब ये प्रॉब जो गूगल पे की अगेंस्ट आया कब आया? After the National Payment Corporation of India की NPCI allowed rival Facebook owned WhatsApp to go live on the UPI in the multiple bank model. यानी कि जो व्हाट्सएप है या, या फिर आप ऐसा बोल सकते हो कि फेसबुक ओन्ड व्हाट्सएप को जब परमिशंस मिल गए थे by the NPCI to go live on the UPI in the multiple bank models, उसके बाद गूगल के अगेंस्ट प्रॉब शुरू कर दिया गया था गूगल पे में। क्लियर है? तो क्या लिखा कि this is the Google's third major anti trust challenge in India, यानी कि इससे पहले भी हो चुका है कि in 2018 the CCI fined Google 21 million dollars for the search biases. Clear है ना? और क्या लिखा कि इट वॉज अलेज्ड, अब ये क्या अलेज किया गया कि Google was indulging in abuse of dominant positions in the market for the online search through practices leading to the search bias and search manipulation among the others. Important है ये चीजें आपके लिए ना प्रीलिम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स? यहाँ पे चलें आगे। अब आगे देखते हैं कि इन 2019, 2019 में क्या हुआ कि जो कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया है started probing Google for alleged, sorry allegedly misusing its dominant position to reduce the ability of the smartphone manufacturers to opt for the alternative version of its Android mobile operating system. Correct है? कोई डाउट तो नहीं है स्टूडेंट्स यहाँ पे? अगर आपको डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। अब कंपटीशन एक्ट 2002 के अंतर्गत क्या चीज है पढ़ते हैं यहाँ पे। देखिए क्या लिखा कि it was passed in 2002, इसको 2002 में पास कर दिया गया था and was amended by the Competition Amendment Act 2007। Correct है? और कहते it follow the philosophy of the modern competition law. Important again. Next क्या आया? The Monopolies and the Restriction Trade Practices Act. Important है प्रीलिम पर्सपेक्टिव से ये चीज हमारे लिए। क्लियर? कौन सा? The Monopolies and the Restriction sorry Restrictive Trade Practices Act 1969, जिसको आप लोग बोलते हो एमआरटीपी एक्ट, उसको रिप्लेस कर रिपील्ड किया एंड रिप्लेस किया बाय द कंपनीज एक्ट ने 2002 ने। किसके recommendations? On the recommendation of the Raghavan committee. अरे यूपीएससी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं हम लोग।
तो नेक्स्ट क्या आया, लिखा गया कि जो ये एक्ट है वो प्रोहिबिट करता है एंटी कॉम्पिटिटिव एग्रीमेंट्स में, abuse of the dominant position by the enterprises and regulate combination which causes likely to cause an appreciable adverse effect on competition with India. Correct? इसमें कुछ हालांकि समझाने वाला नहीं था। और इन अकॉर्डेंस, अरे किससे, with the provision of the amendment act. अगर अमेंडमेंट एक्ट के आधार पर ही हम लोग अकॉर्डिंगली अमेंड करते हैं तो the Competition Commission of India and Competition Appellate Tribunal were established. Again important. Clear? और लास्ट में क्या लिखा, द गवर्नमेंट, अब भारत सरकार ने क्या किया, जो आपका कॉम्पेट है यानी कि कंपटीशन अपीलेट ट्रिब्यूनल है, इसको रिप्लेस किया किसके साथ, National Company Law Appellate Tribunal, जिसको आप लोग बोलते हो NCLAT in the 2017। I hope आपको यहां पे कोई डाउट नहीं होगा स्टूडेंट्स। क्लियर है? चलें आगे, आगे बढ़ते हैं। कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया के लिए कि ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, बिल्कुल ठीक है, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती है objective of the Competition Act 2002 के लिए। चेयरमैन, सॉरी कॉम्पोजिशंस के अंदर, इसके अंदर एक चेयरमैन होता है और 6 मेंबर्स होते हैं जो यूनियन गवर्नमेंट की भारत सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। इंपॉर्टेंट रहेगा। अब इसके एम्स, इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं? अरे to eliminate the practices having adverse effect on the competitions, correct है। Even promote and sustain competitions, okay, protect the interest of the consumers, बिल्कुल ठीक है, और freedom of trade in the market of the India को भी हमने इंश्योरिटी देनी है, करेक्ट है। आगे बढ़े तो क्या लिखा कि the commission is also required. अब इस तरीके का कमीशन हमें और भी रिक्वायर है to give an opinion on the competition issues on a reference received from the statutory authority जो एस्टैब्लिश किया गया under any law in India, okay. और क्या लिखा गया, and to undertake competition advocacy, create public awareness and impart training on the competition issues, again important है। ओके स्टूडेंट्स, चलें आगे। तो आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज रहती है, this is our next news, और वो रहेगी आपकी Armenia Azerbaijan peace deal, correct है। और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है फॉर द जीएस पेपर 2 के लिए।
शुरू करते हैं। देखिए क्या लिखा गया कि Russia had brokered a new peace deal. अब रशिया ने तोड़ दिया नई पीस डील को बिटवीन अर्मेनिया एंड अजरबैजान। आप खुद देख पा रहे हैं बिटवीन अर्मेनिया कहां पे है और अजरबैजान कहां पे और रशिया कहां पे है। ठीक, बोथ कंट्रीज, इन दोनों देशों ने have been in the military conflict over the disputed region of the, अरे ये दोनों कंट्रीज ना काफी लंबे अरसे से ही लिखा है ना कि both the countries have been in the military conflicts over the disputed region of Nagorno, कौन सा सॉरी नागोर्नो काराबख, कौन सा है नागोर्नो काराबख, और ये रहा आपका नागोर्नो काराबख। क्लियर है? मैं आपको हाईलाइट यहाँ पे प्रॉपरली यूज नहीं होगा, मैं मार्क ही कर देता हूं। This is your Nagorno Karabakh. Clear है? In the South Caucasus. Okay, अब देखते हैं क्या है, क्या लिखा कि जो इसका रीजन है एक्सटेंड कर दिया across the Western Asia and the Eastern Europe में, करेक्ट। देन क्या है कि it has been part of the Azerbaijan, ये एक अजरबैजान का पार्ट है, अजरबैजान की टेरिटरी का पार्ट है सिंस कब से कब तक, since the Soviet era and is being internationally recognized. So but most of the region is controlled by the Armenia, but ज्यादातर हिस्सा इसका कंट्रोल किया जाता है अर्मेनिया के द्वारा। इसका मतलब who have declared it a, और उन्होंने अर्मेनिया ने क्या डिक्लेयर कर दिया, declare it a republic called the Nagorno Karabakh Autonomous Oblast, ये डिक्लेयर किया गया बाय द अर्मेनिया। क्लियर है? और अजरबैजान क्या बोलते हैं, यहां पे बोला गया it is the part of his territory since the Soviet era. Clear? चलते हैं आगे। अब देखें यहां पे क्या है कॉन्फ्लिक्ट्स एंड सीज फायर्स में। कहते when the Soviet Union began to collapse, यानी कि ये कब का टाइम है, ये बात की गई with the end of the Cold War की इन द लेट 1980s के अंदर। जो अर्मेनिया है कि Armenia's regional parliamentary voted for the region transfer to the Armenia, यानी कि जो अर्मेनियाज रीजनल पार्लियामेंट्री वोट है for the region transfer to the Armenia, but उस टाइम पे क्या हो गया, जो सोवियत अथॉरिटीज हैं टर्न डाउन द डिमांड, तो उन्होंने जो डिमांड था उसको रोक दिया, यानी कि क्लैशेस शुरू हो चुके, वायलेंस लास्ट टिल 1994, जब Russia broke a ceasefire by which time ethnic Armenians had taken control of the region.
ये एक हिस्ट्री पास की बात की गई है, ठीक है। और क्या लिखा, in 2016 the region saw a 4 day war. तो 2016 में भी 4 दिन के लिए लड़ाई, लड़ाई हुई थी before Russia mediate the peace, और रशिया फिर आकर मीडिएट करवाया इन दोनों के बीच में, between the Armenia and the Azerbaijan. Okay, और क्या लिखा गया इसी के अंदर कॉन्फ्लिक्ट्स और सीज फायर के अंतर्गत कि जो organisation for the security and the cooperation in the Europe है, ध्यान से सुनिएगा कि जो organisation for the security and the cooperation in the Europe, जिसको आप लोग सुन पा रहे हैं OSCE के नाम से, मिन्स्क ग्रुप है ये, इसको चेयर्ड किया गया बाय द फ्रांस, यानी कि इसका चेयरमैन कहां से होंगे, France and Russia and the USA के द्वारा, and also try to get the two countries to reach a peace agreement for the several years. बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखिएगा। ये चीजें हमारे लिए क्रक्स रहती हैं। क्लियर है स्टूडेंट्स, यहाँ पे ये चीजें काफी ज्यादा क्रूशियल रोल प्ले करेंगे हमारे प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से। ये प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला पॉइंट है आपका। क्लियर, आई थिंक आपने नोट डाउन कर लिया है इसको। आगे बढ़े, अब देखते हैं क्या लिखा कि अक्टूबर 2020 में, 2020 में क्या हो गया कि दोनों देशों ने एग्री किया to Russia brokered ceasefire agreement, however it also proved to be unsuccessful. Correct है? रीजन क्या है? अरे कॉन्फ्लिक्ट्स के कारण तो होंगे ना, कोई ना कोई कारण रहता है, तो वो कारण क्या है आप देखें। कारण क्या लिखा गया कि डिकेड्स ओल्ड एथनिक टेंशन, देखिए जो काफी लंबे अरसे से एक एथनिक टेंशन चल रही है, have a crucial role in the dispute. उसी ने तो सबसे बड़ा क्रूशियल रोल किया इन दोनों देशों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा किया, आर्मेनिया और अजरबैजान के बीच में, ठीक है ना। और क्या लिखा, while the Azeris claim that, अब अजरीज क्लेम करते हैं that the disputed region was under their control is in the known history, Armenians maintain that Karabakh was a part of the Armenian kingdom. तो यहां पे क्या लिखा गया कि अजरीज क्लेम करते हैं that disputed region was under their control, जो उनको हिस्ट्री पता है, और आर्मेनियंस मेंटेन दैट, आर्मेनियंस क्या बोलते हैं कि Karabakh was a part of Armenian kingdom. Clear है? तो दोनों देश बोलते हैं कि वो मेरा टेरिटरी है और वो बोलता है कि हिस्ट्री, हिस्ट्री को देखते हुए कि वो मेरा टेरिटरी है। क्लियर है ना? अब करंटली अगर मैं प्रेजेंटली की बात करूं तो disputed region consist of a majority Armenian Christian population. अब एट प्रेजेंट की अगर बात की जाए तो वहां पे मेजॉरिटी में आर्मेनियन क्रिश्चियन पॉपुलेशन रहती है, even though it is internationally recognized as a part of the Muslim majority Azerbaijan. Clear है?
इंटरनेशनल अगर बात की जाए तो वो रिकॉग्नाइज किया गया किसका, अजरबैजान का, मुस्लिम मेजोरिटी का हिस्सा। अब नया पीस डील के अंतर्गत क्या चीज है देखें यहाँ पे क्या है कि दोनों तरफ से both sides will now maintain position. अब दोनों तरफ से अर्मेनिया और अजरबैजान की तरफ से मेंटेन किया जाएगा पोजीशन को इन द एरियाज में, कहां पे that they currently hold, which will mean a significant gain for the Azerbaijan, और रिक्लेम किया गया 15 से 20% of its lost territory during the recent conflicts. Correct है स्टूडेंट्स, यहाँ पे चलते हैं आगे। अब न्यू पीस डील के अंतर्गत ही क्या है देखें, क्या लिखा कि all military operations are suspended. अब दोनों देशों की तरफ से मिलिट्री की जो ऑपरेशंस हैं वो रोक दिए गए and Russian peace keepers will be deployed. अब जो रशिया के शांतिपूर्वकता बनाने वाले हैं उसको डिप्लॉय किया गया कितनी देर के लिए, for a period of the 5 years, 5 सालों के लिए। कहां पे, along the line of contact in the Nagorno Karabakh and along the Lachin corridor which links the, अरे कौन लिंक कर रहा है जो हमने लिखा है ना अभी, Nagorno Karabakh along the line Lachin corridor. अब ये क्या है, ये लचिन कॉरिडोर लिंक करता है किसको, काराबख कैपिटल स्टेपन, किसको, स्टेपानकर्ट टू आर्मेनिया। क्लियर है, काराबख की कैपिटल कौन सी है, स्टेपानाकर्ट, जो आर्मेनिया की रहती है, पास है। क्लियर है ना। और क्या लिखा कि refugees and international displaced persons will be return to the to the regions. तो लोगों को वापस भेजा गया अपने अपने रीजन्स के अंदर and adjacent territories and the two sides will also exchange the prisoners of the war and the bodies. Okay, then after a new corridor will be open. अब नया कॉरिडोर ओपन किया गया कहां से कहां तक, जो इंपॉर्टेंट रहेगा अब वो रहेगा आपका from the Nakhchivan to Azerbaijan which will be under the Russian control. अब ये रशिया के कंट्रोल में रहेगा। क्लियर है स्टूडेंट्स, यहां पे इंपॉर्टेंट है ये चीजें। अब इसके कॉन्फ्लिक्ट के अंदर रशिया का क्या रोल है जो इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। यहां पे देखें क्या है कि Russia has also taken a balance position. अब रशिया ने इन दोनों कंट्रीज के कॉन्फ्लिक्ट के बीच में एक बैलेंस पोजीशन का रोल प्ले किया, किसमें, on the matter and has traditionally good relations with both the countries. और हालांकि रशिया के दोनों देशों के बीच साथ काफी अच्छे संबंध हैं और it supplies arms to the both countries, बिल्कुल।
Even Russia has a military base in the Armenia, Russia का मिलिट्री बेस भी है आर्मेनिया में, and both are the members of the Moscow lead collective security treaty organisation, यानी कि आर्मेनिया और, और अजरबैजान ये दोनों मेंबर्स भी हैं। अरे स्टूडेंट्स किस चीज़ के मेंबर हैं, अगेन इंपॉर्टेंट रहेगा हमारे लिए, वो रहेगा Moscow lead collective security treaty organisation. Important है ये चीज़ आपके लिए, क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है यहाँ पे। चलें आगे। अब यहाँ पे क्या लिखा गया, एट द सेम टाइम कि Russia also has strong ties to the Azerbaijan, क्योंकि अभी हमने पढ़ा है ना कि दोनों देशों के साथ रशिया के बहुत अच्छे संबंध हैं, ठीक है ना, which is being openly backed by the Turkey and North Atlantic Treaty Organization NATO member है भी है। क्लियर है, shall we move further? Okay, तो स्टूडेंट्स आज की हमारी नेक्स्ट न्यूज क्या रहेगी, ये रहेगी हमारी pneumonia and diarrhoea progress report 2020, ठीक है, और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है फॉर द जीएस पेपर 2 के लिए, करेक्ट। शुरू करें तो देखिए <clears throat> क्या लिखा गया कि जो annual pneumonia and diarrhoea progress report है जो हर साल आती है, एनुअली निमोनिया और डायरिया की progress report has been release by the, अरे किसके द्वारा रिलीज किया गया, इंपॉर्टेंट रहेगा, that is the international vaccine access centre, जो यहां पे मेंशन है आईवैक के द्वारा। याद रखें किसके द्वारा, आईवैक के द्वारा। क्लियर है, कोई डाउट तो नहीं है। ये चीजें हमारे लिए एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहती हैं students. Clear, match the columns में पूछा जाता है Prelims में। ओके, अब बढ़ते हैं आगे कि जो आपका इंटरनेशनल वैक्सीन असेस सेंटर है आपका ना स्टूडेंट्स, वो फाउंड किया गया, गठित कब किया गया, 2009 में, 2009 में, बिल्कुल ठीक है। और accelerates equitable access to vaccines किसके द्वारा, through generation, synthesis and use of the evidence to inform decision making and the actions. Correct है। इवन क्या लिखा कि it is located in the John Hopkins Bloomberg School of the Public Health USA, और ये लोकेट कहां पे, Johns Hopkins Bloomberg Schools of the Public Health USA में। क्लियर है क्या, इंटरनेशनल वैक्सीन असेस सेंटर।
इवन आगे क्या लिखा कि it evaluate the progress sorry across 10 high impact indicators. जो रिपोर्ट आती है ना 10 हाई इंपैक्ट इंडिकेटर्स को देखते हुए बनाई जाती है, outline in the global action plan, बिल्कुल ठीक है, for the prevention and the control of the pneumonia and the diarrhoea, जिसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हो, G GAPD, G A double P D, clear? That is the global action plan for the prevention and the control of pneumonia and the diarrhea in the 15 countries with the greatest burden of under 5 pneumonia and the diarrhea death, and how they are delivering key interventions to the prevent these. तो अब क्या है, जो 15 ऐसे कंट्रीज है जहां पे मैक्सिमम डेथ देखने को मिल रही है निमोनिया और डायरिया से, क्लियर है ना, और उसके अंदर क्या देखा गया, and how they are delivering key intervention to prevent this. अब हम लोगों ने इसको कैसे रोकना है उस चीज के आधार पे ये रिपोर्ट निकलती है, क्लियर है ना। अब लिखा कि these interventions include, अब इसके अंदर क्या इंक्लूड किया गया, एक तो ब्रेस्ट फीडिंग जो मदर्स कर रही हैं न्यूली बॉर्न बेबीज के लिए, इम्यूनाइजेशंस उसके ऊपर इफेक्ट होता है, और care seeking and antibiotics, oral rehydrations solution जिसको आप ओ आर एस बोलते हो, एंड जिंक सप्लीमेंटेशंस इंपॉर्टेंट है जी ये चीज आपके लिए, क्लियर है स्टूडेंट्स। इवन ये भी आपके लिए Mains पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट रहेगा, और लास्ट पॉइंट आपके लिए प्रीलिम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। चलें नेक्स्ट आया कि ये जो मेंबर है, these measures, sorry these measures are proven helpful रहेंगे डेथ को रोकने के लिए due to these illnesses, pneumonia diarrhoea के इलनेस की बात की गई है, बिल्कुल ठीक है ना, और अचीव कर पाएंगे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल थर्ड, यानी कि वो कौन है, वो है आपका good health and well being, जो एक टारगेट है रिड्यूस करना है under the 5 mortalities to at least as per low as 25 पर 1000 live birth by the 2030, यानी कि 1000 लाइफ में से सिर्फ 25 डेथ ही पॉसिबल हो सके 2030 तक, हमने इसको रिड्यूस करना है, ठीक है, वो चीज बोली गई है। आगे इन 2009 में वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने क्या बोल दिया and United Nation Children's Fund ने क्या बोला, यानी कि यूनिसेफ ने लॉन्च किया गया गैप्ड को, जो नमोनिया और डायरिया के बेसिस पे रहता है, कि which proposes a multi sectoral integrated approach, एक मल्टी सेक्टरल इंटीग्रेटेड अप्रोच को यूज किया जाएगा ताकि हम लोग कम कर सकें इंडिसेंस सॉरी इंसिडेंसेस को of the severe pneumonia and the diarrhoea illnesses को, बिल्कुल ठीक है। अरे बच्चों के अंदर under the 5 who are stunted, 5 साल से कम उम्र की बच्चों को भी हमने इस बीमारी से रोकना है।
और कौन हेल्प करेगा? डब्ल्यू एच ओ और यूनिसेफ, ठीक है ना। एंड एंड करना है, खत्म करना है preventable childhood death from the pneumonia and the diarrhoea. ये इंपॉर्टेंट है फिर से, क्योंकि steps taken by the W H O and the UNICEF. Okay, then after अब इसकी देखरेख कौन कर रहा है? कहते it monitor the coverage of 5 vaccine, 5 vaccine इसको कवरेज कर रही हैं। कौन कौन सी? विच आर द डिप्थीरिया, ठीक है, देन आफ्टर पर्टुसिस, ये डिजीजेस हैं जो वैक्सीनेशन को इंक्लूड कर रहे हैं, and tetanus DPT vaccine, measles containing vaccine first dose, haemophilus influenza type B, then after pneumococcal conjugate vaccine PCV and the rotavirus vaccines. Correct है स्टूडेंट्स, यहां तक कोई डाउट तो नहीं है? Again prelim point of view से ये चीज इंपॉर्टेंट रहेगी। ओके, आगे बढ़े। अब यहां से चीजें इंपॉर्टेंट होनी शुरू हो जाएंगी स्टूडेंट्स, याद रखिएगा यही अपना सबसे सॉरी सबसे ज्यादा क्रूशियल रोल अब ये चीज हमारे लिए प्ले करेगी कि भारत का क्या परफॉर्मेंस है इसके अंदर। ठीक है, शुरू करते हैं। देखें, कहते ऑफ द 15 फोकस कंट्रीज की जब हमने बात की, जो रिपोर्ट के अंदर आता है India is one of the country that exceeded the target for the exclusive breast feeding. Correct है, यानी कि the World Health Assembly has set up a target, उन्होंने एक टारगेट को सेट किया ताकि इंक्रीज करना है किसको, ग्लोबल रेट को of the exclusive breast feeding to at least 50% by the 2025 तक। ये इंडिया का परफॉर्मेंस है और ये बोला गया, एक टारगेट सेट किया गया by the World Health Assembly के द्वारा। और अगर बात कीजिए एक्सक्लूसिव ब्रेस्ट फीडिंग के अंतर्गत कि it means that infant receive only breast milk, no other liquid और द सॉलिड्स आर गिवन, बिल्कुल not even water with the exception of the ORS, सिर्फ ओआरएस दे सकते हैं, नॉट इवन द वाटर, ठीक है ना, और the drop syrups of the vitamins, minerals and the medicine. Even India ने भी लिखा कि India has made significant progress in its vaccination coverage to prevent child pneumonia and the diarrhoea death. Bharat ने भी काफी ज्यादा मतलब कवर अप कर लिया है वैक्सीनेशन को to prevent the child pneumonia and the diarrhoea death, बिल्कुल। Then after India has achieved, अरे भारत ने भी अब अचीव किया ग्लोबल टारगेट 90% को coverage for the 3 of 5 vaccines whose Coverage is monitored in the report. Then India का फिर परफॉर्मेंस देखिए कि India, however India fail to reach all the targets for the treatment. हालांकि भारत फेल हो गया सारे टारगेट्स को अचीव करने के अंदर, and the treatment for the diarrhoea had the lowest coverage. कितना? 51% of the children receiving ORS and 20% getting the zinc only. और 90% treatment coverage for the children with the suspected pneumonia. Clear है ना? क्या लिखा? Including care by the appropriate health care providers. और 90% treatment coverage for the children with diarrhoea, और उसमें ORS and the zinc supplements by the 2025। ये टारगेट सेट किया गया भारत की तरफ से। Although there was a progress in India in 2019, 2019 में भारत ने प्रोग्रेस भी किया। The COVID-19 pandemic threatened the gain because of the disruption caused in the routine health services like the immunizations and the access to the medical oxygens. Correct? तो कुछ बैरियर्स भी देखने को मिले थे during the COVID pandemic. Okay, अब यहाँ पे मैंने एक आपके लिए कटिंग यूज किया न्यूज़पेपर का, तो यहाँ पे भी आप लोग गो थ्रू कीजिएगा। अभी हमने जो पढ़ा था कि 51% of the children receiving ORS, 20% getting the zinc. India का कवरेज कितना हो चुका है रोटा वायरस वैक्सीनेशन को लेकर, इंक्रीज कर दिया 35% से 53% इन 2019 में। क्लियर है ना? और India has made some strides in its vaccination programme, access to treatment leaves much to be desired. Okay, then after अब डायरिया क्या चीज है देखें, कहते अब passage of three और the four sorry three और more loose liquid stools per day, उसको डायरिया बोला जाता है। और क्या है, एक तो होता है acute water diarrhoea, last several hours और डेज इंक्लूड द कॉलेरा। फिर आता है acute bloody sorry bloody diarrhoea also called dysenteric. फिर आता है परसिस्टेंट डायरिया 14 डेज और द लॉन्गर जो चलता है। कॉजेस क्या है, अरे कारण क्या है स्टूडेंट्स? कारण रहेंगे कि डायरिया का सिम्टम है वो एक इन्फेक्शन है जो कॉज करता है बैक्टीरिया के द्वारा, viral and the parasitic organisms के द्वारा। कहते हैं most of which are spread by the faeces contaminated water. Contaminated water के द्वारा मोस्टली ये इफेक्ट करता है। यानी कि क्या है कि जो वाटर है कंटामिनेटेड है with the human and the animals के द्वारा, इज ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, एक बहुत बड़ा कंसर्न है इंडिया के लिए जी बिल्कुल। और animal faeces also contain micro organisms that can cause diarrhoea even, बिल्कुल। और कहते हैं it can also spread from the person to person, ये पर्सन टू पर्सन भी स्प्रेड होता है।
Aggravated by the poor personal hygiene, food prepared or the stored in the unhygienic conditions, unsafe domestic water storage and the handling. यानी कि सबसे इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे रोल प्ले किया गया, अरे ये इंपॉर्टेंट है कॉजेस में। अगर हम लोगों को कल पेपर आ जाता है Mains के अंदर कि क्रिटिकली एनालिसिस करना है या क्रिटिकली हमने उसको क्रिटिसाइज करना है, तो वो कंटामिनेटेड वाटर का हम लोग जो रोल है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। आप ऐसा बोल सकते हो कि जो भारत ने जल जीवन मिशन शुरू किया, अरे इसी चीज़ को तो रोकने के लिए शुरू किया है ना, कि घर घर में हम लोग, अ, जो कंज्यूम वाटर की टैप लगाएंगे, ठीक है। अब आगे चलते हैं, भारत ने क्या स्टेप्स लिए स्टूडेंट्स, देखिए क्या है। गवर्नमेंट ने target of reducing pneumonia death among childrens कितना, 1000 लाइफ्स बाय द 2025, बिल्कुल ठीक है। अब 2014 में इंडिया ने लॉन्च किया integrated action plan for the prevention and the control of the pneumonia and the diarrhoea, जिसको बोला गया I A double P D, ठीक है, अंडर द 5 डेथ के लिए, ठीक है, कंट्रोल करना है। और यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम यूप के द्वारा उन्होंने लॉन्च किया बाय द गवर्नमेंट इन 1985 में, and prevents mortality and the morbidity in the children's and pregnant women against 12 vaccine, vaccines preventable diseases including pneumonia and diarrhea. तो जो 12 वैक्सीन्स हैं उसी के अंडर निमोनिया डायरिया को भी इंक्लूड कर लिया गया by the universal immunization programme जो उन्होंने लॉन्च किया था 1985 में। क्लियर है? और देखें social awareness and actions to be neutralise pneumonia successfully, ये भारत सरकार के द्वारा स्टेप्स टेकन किए गए हैं, उठाए गए हैं टू प्रिवेंट निमोनिया और द डायरिया डेथ्स, ठीक है ना। और क्या है, campaign to reduce the child mortality due to pneumonia. Even 2019 में भारत सरकार ने लॉन्च किया rota virus vaccine drives across all the states and the union territories में, कहते which was unprecedented national scale up of the rota virus vaccination. Correct है स्टूडेंट्स? सो स्टूडेंट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारे पास आगे भी न्यूज है, but due to the time मैं आज का सेशन यहीं तक एंड करता हूं और आशा करूंगा कि आपको ये वाला सेशन भी काफी अच्छा लगा होगा। सो थैंक यू स्टूडेंट्स। अगर किसी को कोई डाउट रहता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा।